नमस्कार दोस्तों, आज हम नॉर्मन विंसेंट के द्वारा लिखी गई the power of positive thinking किताब की समरी के बारे में चर्चा करेंगे। आजकल दुनिया के अंदर परस्पर जहाँ पर भी देखें, ऐसा लगता है मानो उदासीनता छा गई है। इस पैंडमिक के बाद तो और भी इस चीज़ के प्रभाव को देखा जा सकता है। मानो हर किसी के चेहरे पर नकारात्मकता का एक पोस्टर चिपक गया हो। हर कोई हमेशा नेगेटिव नेगेटिव थॉट्स लेकर चलता रहता है। कोई इक, इक्का दुक्का इंसान आपको मिलेगा जो अपने चेहरे पर एक स्माइल लेकर सदैव आपको दिखता पाया जाएगा। परंतु इवन मीडिया, सोशल मीडिया, आप कहीं पर भी चले जाएं, हर जगह नेगेटिव न्यूज़, नेगेटिव इंस्टेंसेस आपको देखने को मिलेंगे। ऐसा क्या है जो हम अपने जीवन में कर सकते हैं कि हमारे जीवन में सकारात्मकता का संचार हो, और सकारात्मकता के संचार से क्या-क्या बड़े-बड़े बदलाव आ सकते हैं, ऐसा ही सब नॉर्मन विंसेंट ने अपनी किताब में बताया है। इस किताब के सत्रह चैप्टर्स हैं। हम इस वीडियो के अंदर आधी किताब को यानी आठ या नौ चैप्टर्स को कवर करेंगे। अगले आठ नौ चैप्टर्स हम इसके पार्ट टू में करेंगे। तो पहला चैप्टर आता है बिलीव इन योरसेल्फ। हमें स्वयं पर सदैव पूर्ण विश्वास रखना चाहिए। अब पूर्ण विश्वास क्यों रखना चाहिए, ये प्रश्न आपके मन में जागता होगा। जब हम किसी भी कार्य को करते हैं तो लेखक का ऐसा मानना है कि किसी भी कार्य को आधा दिमाग में ही कर लिया जाता है। जैसे हम विचार लेकर अपने मन में आते हैं, वैसा ही उस कार्य को फलस्वरूप अपने सामने पाते हैं। अगर हम ऐसा सोच लें कि यह कार्य होने ही नहीं वाला है, तो फिर चाहे कोई कुछ भी कर ले, वो कार्य हम जिस मनोस्थिति से करेंगे उसमें हमें असफलता ही प्राप्त होगी। इसीलिए यह बहुत आवश्यक है कि हम जिस भी कार्य को प्रारंभ करें, उस कार्य पे हमेशा हम अपनी सकारात्मक ऊर्जा का प्रभाव डालें, शुरुआत में, उस कार्य के दौरान और अंत तक। जब हम ऐसा करते हैं तो उस कार्य के अंदर हमारी मनोस्थिति एक तो बहुत अच्छी होती है, जिससे जो भी हम काम कर रहे हैं उसके रिजल्ट्स बहुत अच्छे आते हैं। जो भी हम काम करेंगे हम उसे बहुत मन से, बहुत इच्छा से करेंगे। अब मान लीजिए आपने यही सोच लिया कि ये काम होने ही नहीं वाला है, ये तो इतना बड़ा है, ये मैं कर ही कैसे कर सकता हूँ। जब आपके अंदर कॉन्फिडेंस ही नहीं है तो वो कार्य भला कैसे हो जाएगा। जब आप ये सोच लेंगे कि मैं ये काम कर सकता हूँ, तो चाहे उस काम में कोई अड़चने भी आ जाए, फिर भी आप ऐसे तरीके, ऐसे मौके, ऐसे चांसेस, ऐसे रास्ते ढूंढेंगे जिससे वो काम हो सके और अंत में चाहे जल्दी या फिर देर से आप वो कार्य को पूर्ण कर ही लेंगे और आपको सफलता की प्राप्ति होगी।
तो अगर आपके दिमाग में, आपके मस्तिष्क में, आपके जीवन के अंदर कहीं पर भी किसी भी तरह की नेगेटिविटी है तो उसको रिकलेक्ट कीजिए और अपने जीवन से निकाल कर बाहर फेंक दीजिए। क्योंकि नेगेटिविटी की हमारे जीवन में खास करके एक खुशहाल, खुशियों से भरपूर, सुख और शांति से भरपूर जीवन में कोई भी जगह नहीं है। केवल सकारात्मक विचारों को ही अपने जीवन में स्थान दीजिए। दूसरा चैप्टर है पीसफुल माइंड जनरेट्स पावर। अब हमारे दिमाग के अंदर जब क्रिएटिव आइडियाज़ आते हैं, जब अच्छे आइडियाज़ आते हैं, तभी हमारे जीवन के अंदर एक तो ऊर्जा का संचार होता है, दूसरा अच्छे अच्छे नए नए कार्य करने का मन करता है। इसीलिए हमें हमेशा अपने दिमाग को शांत रखना चाहिए। अब भला शांत रखने से क्या होगा? जब भी हमारा दिमाग शांत रहता है तो उसके अंदर नए क्रिएटिव आइडियाज़ आते हैं। लेकिन आज तो सबके दिमाग के अंदर स्ट्रेस, एंजाइटी, टेंशन, डिप्रेशन आदि ने जगह घेर ली है। अब आप मुझे बताइए, अगर एक ग्लास में ऑलरेडी सौ परसेंट पानी भरा हुआ है तो उसमें और किसी चीज़ के आने की जगह कहाँ से रहेगी? जब हमने हमारे दिमाग को डिप्रेशन, एंजाइटी, स्ट्रेस, टेंशन इत्यादि चीज़ों जैसे कचरे से भर के रखा है तो फिर हमारे दिमाग के अंदर कुछ क्रिएटिव आने के लिए जगह ही कहाँ से रहेगी? जब हमारा मस्तिष्क प्री ऑक्यूपाइड रहेगा तो हम कुछ और नया सोच ही नहीं पाएंगे। हर चीज़ की एक लिमिट होती है, परंतु हमारा जो मन है वो लिमिटलेसली कुछ भी चीज़ें किसी भी एक्सटेंट तक करने की ऊर्जा हमें प्रदान कर सकता है। लेकिन वह कब होगा? जब हमारे दिमाग के अंदर सकारात्मकता का पूर्ण रूप से संचार होगा। और सकारात्मकता का संचार कहाँ होता है? जहाँ पर tension, anxiety, stress, depression, negative thoughts, pessimism इत्यादि की जगह नहीं होती। लालच, ईर्ष्या, घमंड आदि से भी दिमाग शांति की जो है दिमाग की शांति भंग हो जाती है। इसलिए हमेशा नेगेटिव थॉट्स को, किसी भी प्रकार के नेगेटिव थॉट्स को हमेशा हमें कॉन्शियसली अपने दिमाग से निकालते रहना है और हमेशा पॉजिटिव सोचना है। एक और काम जो आप कर सकते हैं लेखक के अनुसार वो ये है कि आप मेडिटेशन या फिर योगा को अपने जीवन की एक बहुत अच्छी हैबिट बना सकते हैं, जिससे चाहे परिस्थिति कोई भी हो, कैसी भी हो, उस हर परिस्थिति में हम किस प्रकार शांत रहें वो हम सीख जाते हैं। और भरपूर नींद लें, स्क्रीन टाइमिंग कम करें, सोशल मीडिया से मीडिया से, न्यूज़ से एट्सेट्रा में अच्छी चीज़ें देखें, परंतु ऐसा होना इतना संभव नहीं है कि हम नेगेटिव चीज़ें देखें ही नहीं। तो इन सब चीज़ों का टाइम कम कर दीजिए। इससे आपको क्रिएटिव आइडियाज़ आने के लिए अच्छे विचार आएँगे और स्थान मिलेगा। तीसरा चैप्टर है हाउ टू हैव एनर्जी. इंसान फ़िज़िकल वर्क से ज़्यादा दिमाग के अंदर चल रही टेंशन और नेगेटिव थॉट्स के लूप से थक जाता है। आप जैसा सोचते हैं, आपका दिमाग वैसा ही फील करता है। अगर आप सोचेंगे कि आज का दिन बहुत अच्छा है तो फिर चाहे आपके पैर में चोट लगी हो, आप उसमें भी कुछ सकारात्मकता ढूंढ लेंगे। परंतु सब कुछ होने पर भी, सब कुछ सही जाने पर भी अगर आप ऐसा सोचेंगे कि आज का दिन ही बेकार है तो आपको कुछ भी अच्छा नहीं लगेगा। इसलिए सुबह उठें, तब भी सोचें कि आज का दिन बहुत अच्छा है और आज मैं बहुत अच्छे अच्छे कार्य करूँगा। इससे एक तो आपको काम करने की मोटिवेशन मिलेगी, दूसरा जब आप ऐसी सोच रखते हैं तब नए नए काम अच्छे अच्छे तरीक़ों से आप कैसे कर सकते हैं, ऐसे आइडियाज़ आपको आएँगे। इसलिए आप एक्सरसाइज भी करें, इससे आपका स्टैमिना बढ़ता है ताकि आप पूरे दिन एग्जॉस्टिंग काम भी आसानी से कर सकें। आप अच्छी डाइट लें क्योंकि खाने का प्रभाव हमारे जीवन पर बहुत अधिक पड़ता है। हमारे भारतीयों में तो एक कहावत भी प्रसिद्ध है ना कि जैसा अन्न वैसा मन, जिस मनोस्थिति से खाना पकाया जाता है, खाया जाता है, वैसे ही हमारे शरीर के अंदर विचार आते हैं और वैसे ही हम कार्य करते हैं। तो अच्छी डाइट ज़रूर लें और भरपूर नींद भी बहुत आवश्यक है। और सबसे इम्पॉर्टेंट है कि नेगेटिव लोग, ऐसे लोग जो आपके जीवन में नेगेटिविटी लाते हैं या जो स्वयं नेगेटिव हैं, या तो उनकी सहायता कीजिए और उन्हें पॉजिटिव बनाइए या फिर उनसे थोड़ी दूरी मेंटेन करके रखिए। ऐसे लोगों को ही दोस्त बनाएँ जो सदैव पॉजिटिविटी का संचार करें, चाहे कैसी भी स्थिति हो, उनका नज़रिया हमेशा ऑप्टिमिस्टिक रहता हो। इसलिए एक हैबिट और भी आपको इंकलकेट करनी चाहिए, वो है खूब हंसने की। हंसने से न केवल एक तरह की एक्सरसाइज होती है, परंतु हमारे दिमाग को ये सिग्नल्स भी जाते हैं कि हम खुश हैं या खुश रहने का प्रयास कर रहे हैं, जिससे हमारे दिन की शुरुआत, अंत और दिन के दौरान भी अच्छे विचार आते हैं। चौथा चैप्टर बताता है कि ट्राई प्रेयर पावर। प्रेयर यानी प्रार्थना एक बहुत ही पावरफुल चीज़ है। ये हमारे सबकॉन्शियस ब्रेन को एकदम मोटिवेट कर देती है। अब आप देखिए, जब आप छोटे होते हैं तब आपके दिमाग पर कोई भी टेंशन नहीं होती है कि कल मुझे खाना मिलेगा या नहीं मिलेगा, मुझे कपड़े मिलेंगे, मेरे स्कूल की फ़ीस कैसे जमा होगी, एट्सेट्रा एट्सेट्रा। क्यों? क्योंकि आपको पता है कि ये सब कार्य हमारे माँ पिताजी देखने वाले हैं और इस सब की टेंशन लेनी हमें आवश्यक नहीं है। तो उसी प्रकार जब आप किसी ऐसे अपने माता पिता में जैसे ट्रस्ट करते हैं, वैसे अगर आप ईश्वर में विश्वास रखने लग जाएंगे तो हमारा सारा डिप्रेशन दूर हो जाएगा। अब नास्तिक लोग ये कहेंगे कि ईश्वर तो होते ही नहीं हैं, हम ईश्वर में मानते ही नहीं हैं। बट आप एक चीज़ सोचिए कि ऐसी कोई सुपर नेचुरल पावर, ऐसी कोई एक्सट्रीम पावर तो ज़रूर है जो इस पूरे संसार को, ब्रह्मांड को चला रही है। इसलिए सदैव उस पावर के अंदर विश्वास रखिए कि कुछ भी होगा वो मेरे लिए अच्छा ही होगा, या जो भी होने वाला है उसमें मेरे लिए कुछ ना कुछ अच्छा ज़रूर छिपा होगा। प्रेयर के लिए इसलिए उन्होंने तीन टिप्स बताई हैं कि प्रेयर ऐसे करें जैसे कि किसी फ्रेंड से बात कर रहे हैं, पूर्ण निष्ठा से करें। सोते समय, दूसरा पॉइंट है कि सोते समय रोज़ ईश्वर से रिक्वेस्ट करें कि वे आपको गाइड करें और आपको सफलता दे और आपकी सारी प्रॉब्लम्स का आपको सोल्यूशन दे, उन्हें दूर रखें। तीसरी चीज़ है कि अभी तक जो भी आपको मिला है, जो भी आपको ईश्वर ने दिया है, उसके लिए आप ग्रेटफुल हों। जीवन में ग्रेटफुल होना बहुत ही आवश्यक है। The more ungrateful we become, the more we do not realize how much we have got. And when we do not have the satisfaction, जब हमारे अंदर कंटेंटमेंट की, संतुष्टि की भावना नहीं होती, तो फिर हमें कुछ भी मिल जाए, हम कुछ भी हासिल कर लें, वो सब चीज़ें हमें हमेशा दुखी प्रदान करती हैं कि और और और, इस और और की दौड़ के अंदर हमें जो मिला है हम उसे अप्रिशिएट करना ही भूल जाते हैं। ये तीन स्टेप्स आप हमेशा अपने जीवन में धारण करें और इससे आपको बहुत पॉजिटिव ऊर्जा मिलेगी, आपको गहरी नींद आएगी और आपके जो भी दुख हैं वो धीरे-धीरे हील होने शुरू हो जाएंगे, आपकी लाइफ प्रसन्नता से भर जाएगी। इसलिए प्रेयर की आदत ज़रूर डालिए। फिफ्थ चैप्टर आता है कि हाउ टू क्रिएट हैप्पीनेस। दोस्तों, किसी इंसान का खुश होना या दुखी होना उसी के हाथों में होता है। बहुत से लोगों के पास हर चीज़ होती है पर वो फिर भी खुश नहीं होते। अब इसके पीछे क्या कारण हो सकते हैं? क्योंकि वे कभी संतुष्ट नहीं होते। उनके मन में सदैव लालच और पाने की इच्छा, तृष्णा भरी ही रहती है। इसलिए सबसे पहले ईश्वर ने जो भी हमें दिया है उसको अप्रिशिएट करें, उसके लिए ग्रेटफुल हों, हमेशा खुश रहें, कंटेंट रहें। तो आपको इस सब के लिए सबसे बड़ा उदाहरण है बच्चे, आपको उनसे इंस्पिरेशन लेनी चाहिए। कभी आपने क्या बच्चों को खेलते हुए नोटिस किया है कि वो कितने खुश दिखते हैं? ऐसा इसलिए होता है क्योंकि वे हर चिंता को भूलकर उस खेल में मग्न हो जाते हैं जो वो खेल रहे होते हैं।
आपको भी ऐसा ही माइंडसेट बनाना चाहिए। चिंता भुलाकर दोस्तों से हंसी खुशी की बातें करनी चाहिए। किसी को भी कभी क्रिटिसाइज़ नहीं करना चाहिए। कोई आपको अगर क्रिटिसाइज़ कर भी रहा है तो उसको कंस्ट्रक्टिवली लीजिए। देखिए आप कैसे अपने जीवन में उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। और अगर आप अभी उस स्टेज पर नहीं पहुँचे हैं तो उसे सिंपली इग्नोर कर दीजिए। उस व्यक्ति के बारे में बुरा सोचने की बजाय या तो आप उसको कंस्ट्रक्टिवली ले सकते हैं या फिर आप उसको इग्नोर कर सकते हैं। दोनों ही केसेस में वो आपको हार्म नहीं करेगा। अगर आप उस इंसान के बारे में इन अ लूप सोचते रहेंगे तो वो ज़रूर आपके माइंडसेट को हार्म करेगा। वो इंसान तो बोलकर चला गया, परंतु आप उस चीज़ को लेकर बैठे रहेंगे। तो ऐसा करने से बचना है if you want to stay away from negativity. इसके अलावा दिन को शुरू करने से पहले कुछ पॉजिटिव अफर्मेटिव बातें बोलिए, जैसे कि आज का दिन बहुत अच्छा है, आज मैं बहुत खुश फील कर रहा हूँ, आज ईश्वर सब ठीक ही करेंगे। और इन सब चीज़ों में विश्वास करना है, सिर्फ बोलने के लिए नहीं बोलना। जब भी अगर इस सब के बाद कुछ बुरा भी हो जाता है तो भी आप ऐसा सोचिए कि this is something that happened for good, या शायद इससे भी कुछ, कुछ और बुरा हो सकता परंतु मेरे साथ ये हुआ, तो या फिर इससे बुरी परिस्थिति में भी कोई इंसान और होगा, मैं उसकी सहायता कैसे कर सकता हूँ, मैं इसमें कैसे खुश रह सकता हूँ। ऐसे विचार आपके मन में आने चाहिए। Next chapter is stop fuming and fretting. चिड़चिड़े बनने से बचें। अब ऐसा क्यों? क्या आप चाहेंगे कि आपके पास एक ऐसा ही इंसान रोज़ आए जो हमेशा सिर्फ नेगेटिविटी से भरी बातें करे, जो हमेशा शिकायतें करे? आपको ऐसा इंसान कदापि पसंद नहीं आएगा। वैसे ही कुछ लोग बहुत अपने जीवन के अंदर इतने चिड़चिड़े बन चुके होते हैं, शायद उसके पीछे बहुत छोटा रीज़न हो या बड़ा रीज़न हो, हम नहीं जानते। लोग अपनी असफलता के कारण इतने चिड़चिड़े बन जाते हैं क्योंकि वो ऐसा मान लेते हैं कि बस this is the end of life, this was something that I had to achieve and I couldn't, and they will blame anything and everything but themselves. वो हर चीज़ को दोषी ठहराएंगे परंतु स्वयं को नहीं। स्वयं के अंदर जो गलतियां हैं उनका इंट्रोस्पेक्शन नहीं करेंगे, उनका निरीक्षण ही नहीं करेंगे। और जब तक हम आत्मनिरीक्षण नहीं करेंगे हम औरों को दोष देते रहेंगे और औरों को हम बदल नहीं सकते, इसलिए हम चिड़चिड़े होते जाएंगे। और असफलता के बाद जब हम चिड़चिड़े हो जाते हैं तो लोग हमें अपने से दूर करने लगते हैं, जो हमें और चिड़चिड़ा बना देता है। तो इस एक साइकिल के अंदर, इस चेन के अंदर फंसने की बजाय असफल होने के बाद मोटिवेशन प्राप्त करके आगे बढ़ना हमारे लिए सल्यूशन की तरह काम करेगा और चिड़चिड़ा न बनना हमें और सहायकों की सहायता प्रदान करेगा।
इसलिए लेखक कहते हैं कि हमेशा हमें रिलैक्स रहने का समय निकालना चाहिए। जैसे हम डेली ब्रश करते हैं, खाना खाते हैं, पानी पीते हैं, वैसे ही रिलैक्स करने के लिए भी एक रूटीन होना चाहिए, समय होना चाहिए। और रिलैक्स करने के कुछ स्टेप्स भी लेखक ने बताए हैं। वे कहते हैं कि आप एक चेयर पर आराम से बैठ जाइए, लंबी लंबी साँसें लीजिए, दिमाग को शांत कीजिए, फिर कुछ ऐसे दृश्य विजुअलाइज कीजिए जैसे सेबों का बगीचा, बटरफ्लाइज के बीच में आप बहुत सुंदर सुंदर फ्लावर्स के पाथवे पर चल रहे हैं, साफ पानी का कोई बीच है, उगता हुआ सूरज है या ढलता हुआ सूरज है, उसकी लालिमा पूरे आकाश में छाई है, फूलों पर तितलियाँ हैं, भागते हुए हिरन इत्यादि। ऐसी किसी भी सीनिक ब्यूटी को या जो भी चीज़ आपको खुश करती हो, ऐसी चीज़ के अंदर आप आंखें बंद करके स्वयं को विजुअलाइज कीजिए। इसके साथ बोलिए कि मैं धीरे धीरे रिलैक्स फील कर रहा हूँ, मेरा ब्रेन एकदम शांत हो रहा है, मुझमें पॉजिटिव एनर्जी भरती ही जा रही है। इस तरह से कुछ ही मिनटों में आप रिलैक्स महसूस करेंगे। इसी से संबंधित एक छोटी सी एक्टिविटी हम इस वीडियो के एंड में भी करेंगे। एक्सपेक्ट द बेस्ट, यह है नेक्स्ट चैप्टर। हमेशा सबसे अच्छे की उम्मीद रखें। दोस्तों, जब भी हम बुरे की उम्मीद रखते हैं तो बुरा होता है, जब हम अच्छे की उम्मीद रखते हैं तो अच्छा होता है। या यूँ कह लीजिए, जब हम बुरा सोचते हैं तो अगर कुछ अच्छा भी हुआ है हम उसमें बुरा ही ढूंढेंगे, वो हमें उसी पर्सपेक्टिव से दिखेगा। अगर हम रेड कलर के ग्लासेस अपनी आंखों के सामने लगा लें तो हमें हर, हर चीज़ रोज़ी रोज़ी दिखेगी। अगर हम अपनी आंखों के सामने ब्लैक लेंसेज लगा लें तो हमें हर चीज़ काली black and white sort of दिखेगी। एग्ज़ाम देना हो तो ऐसा सोचेंगे कि हम फेल ही होंगे, जॉब का इंटरव्यू निकलेगा ही नहीं, हम क्लियर कर ही नहीं पाएंगे, तो हम उसी तरह से बिहेव करने लग जाते हैं क्योंकि वो हमारे सबकॉन्शियस माइंड में बैठ जाता है और उससे हमें फलस्वरूप ऐसे ही परिणाम मिलते हैं जैसा हमारा सबकॉन्शियस माइंड धीरे धीरे हमारे कार्यों पर इफ़ेक्ट करने लग जाता है। इसीलिए लेखक हमेशा कहते हैं कि अपने आप को पॉजिटिविटी से भरी चीज़ें बताइए ताकि सबकॉन्शियस ब्रेन को एक पॉजिटिव सिग्नल जाए और उससे आपके कार्यों पर अच्छा प्रभाव पड़े, जिससे आपको परिणाम स्वरूप सफलता ही हाथ लगे। और उन्होंने चार वर्ड्स का एक फ्रेज़, बहुत ही गोल्डन फ्रेज़ दिया है, फेथ पावर वर्क्स वंडर्स। मतलब जो विश्वास की भावना है कि हाँ अच्छा ही होगा, वो वंडरफुली काम करती है, उसके बहुत मैजिकल प्रभाव पड़ते हैं। इन चार शब्दों को हमें हमेशा खुद को याद दिलाते रहना है और इन शब्दों में अदृश्य शक्ति छिपी हुई है ऐसा भी विश्वास रखना है, जो आपकी सोच को पॉजिटिव बनाएगी और आपके कार्यों को एक पॉजिटिव रुख देगी, जिससे आपको हर कार्य में सफलता मिलेगी।
एट्थ है डोंट बिलीव इन डिफीट. हार में कभी भी विश्वास न करें। दोस्तों, कभी भी हार में विश्वास नहीं करना ही जीवन की कुंजी है। It is the key to life. कहा भी जाता है हमारे भारतीयों के, अब एक ये तो विश्व प्रसिद्ध एक कहावत है कि मन के हारे हार है, मन के जीते जीत। अब जो मन में ठान लिया है सो करना है, सो ही होगा, ऐसा जब हम सोच लेते हैं तो चाहे कुछ भी परिस्थिति आ जाए हम उसको पार कर ही लेते हैं। कुछ लोग एक दो बार हार जाने से ये मान लेते हैं कि उनके जीवन में केवल हार ही लिखी है। आप कभी भी ऐसी थिंकिंग बिल्कुल नहीं रखें। जीतने के लिए बार बार हारना पड़ता है। हर हार से कुछ नया सीखिए, हर किसी की हार से कुछ सीखिए और फिर से कोशिश कीजिए। जब आप छोटे बच्चे थे तो आपको चल, आपने चलना कैसे सीखा था? आप तो हज़ार बार गिरे होंगे, लेकिन क्या कभी आपके माँ पिताजी ने ऐसा सोचा कि ये चल ही नहीं पाएगा? आप भी छोटे होते हुए बहुत बार गिरकर खड़े होकर साइकिल सीखे, चलना सीखे, दौड़ना सीखे, जंप करना सीखे। छोटे बच्चे जंप नहीं कर सकते, लेकिन धीरे धीरे जैसे वो बड़े होते हैं वो जंप करना भी सीख जाते हैं। उस समय ऐसा क्यों होता है कि बार बार गिरने के बाद भी बहुत एक्साइटमेंट से बच्चे खड़े होके फिर से चलने लगते हैं? क्यों? क्योंकि उन्हें पता नहीं होता कि हार का मतलब क्या है। और जब आपको पता ही नहीं है कि हार नाम की कोई चीज़ है तो आप सदैव सिर्फ जीत को ही हासिल करने के पथ पर अग्रसर होंगे। तो यही प्रिंसिपल आप अपनी लाइफ के गोल्स में भी सफलता पाने के लिए इस्तेमाल करें। अच्छे से स्ट्रैटेजी बनाएं, उसे प्लान आउट करें, समुचित ज्ञान लें जो आपको किताबों से, अच्छी चीज़ों से पढ़कर, जानकर, समझकर, लोगों के एक्सपीरियंसेस से मिलेगा। हारने पर कभी भी निराश ना हो, बल्कि खुश हो, क्योंकि दूसरे लोग तो हारने के डर से घर भी बैठे होंगे। अपितु स्वयं को कंपेयर भी मत कीजिए। आप ऐसा सोचिए कि आपके अंदर इतनी हिम्मत थी, इसलिए आपने पार्टिसिपेट किया किसी भी काम में, और चाहे हार लगी है, आपके अंदर फिर भी हिम्मत है कि आप फिर खड़े होंगे, फिर पार्टिसिपेट करेंगे और जीतने का प्रयास करेंगे अच्छे सकारात्मक विचारों से। हवा के थपेड़ों से पेड़ डरते नहीं हैं, बल्कि उन्हें झेलते हैं। इससे वे बहुत मजबूत हो जाते हैं। तो जब बड़ा तूफान आता है तो वे आसानी से उसका सामना कर लेते हैं। तूफान उनका कुछ भी नहीं बिगाड़ पाता। इसलिए हार से डरे नहीं, बल्कि उसका स्वागत करें, क्योंकि हार को अंदर ही अंदर मजबूत बनाने का जो प्रक्रिया है वो शुरू हो जाती है जब आप उसको फेस करने लग जाते हैं। और इसी मजबूती के दम पर आप एक दिन दुनिया के अंदर बहुत बड़े चेंजेस भी ला सकते हैं। बाकी के नाइन टू सेवनटीन चैप्टर्स हम कल की वीडियो के अंदर, यानी part two of the power of positive thinking by Norman Vincent में पढ़ेंगे। तब तक के लिए एक मिनट की एक्टिविटी है। आप सभी इस वीडियो को सुन रहे हैं तो उसी दौरान अपनी आँखों को बंद कीजिए और ये एक ऐसी प्रक्रिया है जो मैंने पाया है कि मेरे जीवन में या मेरे आसपास के लोगों को जिनको मैंने ये प्रक्रिया बताई, उनके जीवन के अंदर ये सफलता और ऐसा कह सकते हैं कि जब भी उनके जीवन के अंदर किसी भी प्रकार की आ, कोई एंग्जाइटी या कोई स्ट्रेस या कोई टेंशन की बात आई है, जब भी उन्होंने ये किया है तो उन्हें अच्छा फील हुआ है। तो आप सभी आंखें बंद कर लीजिए। आशा है आप सभी ने आंखें बंद कर ली होंगी। अब धीरे धीरे जैसे जैसे मैं काउंट करूँगी, हम पांच बार श्वास लेंगे, हर बार एक एक सेकंड का अंतराल बढ़ाते जाएंगे। तो मैं स्टार्टिंग में पाँच तक गिनूंगी, आपको आंखें बंद करके पाँच गिनते रहने तक श्वास को लेते रहना है। फिर पाँच गिनूंगी तब तक आपको उसको होल्ड करना है। फिर पाँच धीरे धीरे गिनूंगी तब आपको एक्सहेल करना है। ये पंद्रह सेकंड की एक श्वास लेने की, होल्ड करने की और छोड़ने की प्रक्रिया हुई, ठीक है। Close your eyes, inhale one two three four five, hold your breath one two three four five, slowly release it one two three four five. Very nice. Now we'll go on with the second count. Keep your eyes closed. Inhale slowly one two three four five six. Hold it. Three five six. Release it slowly one two three four five six. For the third time. Yes, start inhaling two four six. Now hold it. One three five seven. Slowly exhale it out. One two four five seven. अब मैं बीच में कुछ कुछ काउंट इसलिए हटा रही हूँ क्योंकि I count that in my mind, but hopefully अगर मैं उनको ऐसे काउंट करूँगी तो शायद आपके लिए अनईजी हो जाएगा। ये प्रक्रिया बार बार जब भी आपके जीवन में आपको ऐसा लगे कि एंग्जाइटी या स्ट्रेस आप पर हावी हो रहे हैं तो आप इसको अपना सकते हैं, इसको कर सकते हैं। कल हम part two of the video के साथ मिलेंगे। आशा है तब तक आप अच्छी ऊर्जा के साथ, सकारात्मकता के साथ कोई भी कार्य को करेंगे और कुछ भी चाहे आपकी लाइफ में आ जाए, आप एक ऐसी हैबिट बना लीजिए कि आपको उसके अंदर से अच्छा क्या है वो निकालना है। कोई भी आपको कुछ बुरा बोले, आप उसको अच्छे तरीके से अपने जीवन में कैसे ढाल सकते हैं कि आपके जीवन में सफलता का, सकारात्मकता का परिणाम आपको प्राप्त हो। फिर मिलते हैं एक नई वीडियो।